हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil study में। आज के इस वीडियो में हम लोग class 10 Math में इस त्रिकोणमिति सवाल को बेहतरीन कॉन्सेप्ट से हल करना सीखेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन boardexam में पाँच नंबर में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो सवाल है दोस्तों, सिद्ध कीजिए कि रूट अंडर एक प्लस साइन थीटा बट्टा एक माइनस साइन थीटा बराबर sec theta plus tan theta. तो ये एल एच एस है और ये आर एच एस है। हमें एल एच एस को हल कर कर आर एच एस को सिद्ध करना है, इसे लाना है, इसे हल कर कर। तो यहाँ पर हम हल में दोस्तों लिखेंगे एल एच एस लेने पर। तो एल एच एस है दोस्तों रूट अंडर एक प्लस साइन थीटा बट्टा एक माइनस साइन थीटा। तो यहाँ पर अब ध्यान दीजिए कि हम इसे कैसे हल करेंगे। यहाँ पर हम हर का परिमेयकरण करेंगे। तो हर का परिमेयकरण कैसे करते हैं, यहाँ पर हम गुना का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है, और इसके हर में जो संख्या है उससे हम ऊपर नीचे गुना करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक नियम है कि हर में माइनस चिन्ह है तो हम प्लस चिन्ह लेंगे। यानी यहाँ पर हर में एक माइनस साइन थीटा है ना, तो हम यहाँ पर एक प्लस साइन थीटा से ऊपर नीचे गुना करेंगे। संख्या वही होगा एक और साइन थीटा, लेकिन यहाँ पर माइनस है तो प्लस लेंगे। हम एक प्लस साइन थीटा से ऊपर नीचे गुना करेंगे। यहाँ पर माइनस है तो हमने प्लस लेकर ऊपर नीचे गुना कर दिया। इसी प्रकार हम हर का परिमेयकरण करते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, ऊपर में एक प्लस साइन थीटा गुने एक प्लस साइन थीटा है, दो बार गुना में है एक प्लस साइन थीटा, तो जब दो बार गुना में है तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, और बट्टा में एक माइनस साइन थीटा गुने एक प्लस साइन थीटा है। तो ये जो है दोस्तों ए माइनस बी गुन्ने ए प्लस बी के रूप में है। तो हमें पता है कि ए माइनस बी गुन्ने ए प्लस बी बराबर होता है A square minus B square, ठीक। तो यहाँ पर हम बट्टा का लाइन लेंगे और ए स्क्वायर की जगह एक है तो एक का स्क्वायर करेंगे, फिर माइनस बी स्क्वायर, बी की जगह साइन थीटा है तो होगा क्या, साइन स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, ऊपर में एक प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, तो इसे हम ज्यों का त्यों लिखेंगे, एक प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर बट्टा में है एक स्क्वायर, एक का स्क्वायर करेंगे एक होगा, फिर माइनस में साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब देखिए लिखेंगे रूट अंडर एक प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर बट्टा में है एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो हम जानते हैं दोस्तों फार्मूला होता है sine square theta plus cos square theta बराबर एक, ठीक है। तो यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या होगा, बराबर में एक है तो एक, प्लस साइन थीटा बराबर के इस तरफ जाएगा तो माइनस साइन स्क्वायर थीटा होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा है तो एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या है, कॉस स्क्वायर थीटा। तो इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पर समझिए दोस्तों, आप सबको पता होगा कि हम स्क्वायर से रूट को हटा सकते हैं। तो स्क्वायर यहाँ पर दोनों के ऊपर लगा है तो हम स्क्वायर से रूट को हटा सकते हैं। स्क्वायर से इस दोनों के ऊपर से रूट हट गया, तो यहाँ पर बाकी रह गया दोस्तों ऊपर में एक प्लस साइन थीटा और बट्टा में कॉस थीटा। स्क्वायर से रूट हट गया, इसीलिए यहाँ पर रूट और स्क्वायर दोनों नहीं है। अब ध्यान दीजिए, एक प्लस साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा है, तो यहाँ पर प्लस से ये दोनों जुड़ा हुआ है, यहाँ पर हम इसे अलग करेंगे, सेपरेट करेंगे, एक और साइन थीटा को अलग करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे एक, फिर प्लस है तो प्लस, फिर हम लिखेंगे यहाँ पर साइन थीटा। अब ध्यान दीजिए, हमने दोनों को अलग कर दिया, लेकिन इसके दोनों के हर में क्या है, कॉस थीटा है, तो हम इस दोनों के हर में कॉस थीटा लिखेंगे, तभी ये अलग होगा।
ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक बट्टा कॉस थीटा है तो हमें पता है कि एक बट्टा कॉस थीटा होता है सेक थीटा, फिर प्लस है तो प्लस, यहाँ पर साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा है तो हमें पता है कि साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा होता है टेन थीटा। तो दोस्तों आर एच एस में हमें यही सिद्ध करना था, रूट अंडर एक प्लस साइन थीटा बट्टा एक माइनस साइन थीटा बराबर sec theta plus tan theta. तो यहाँ पर सिद्ध हो गया है सेक थीटा बराबर टेन थीटा, तो लिखेंगे आर एच एस प्रूव्ड। तो दोस्तों इस प्रकार हम इस त्रिकोणमिति सवाल को सिद्ध करेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन boardexam में पाँच नंबर में पक्का पूछा जाता है, तो इसे अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कीजिएगा। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।